गलता लोहा प्रिश्ट संख्या 56 मोहन के पएर अनायास ही शिल्पकार टोले की ओर मुड़ गए। उसके मन के किसी कोने में शायद धनराम लोहार के ओफर की वह अनुगूँज शेश थी, जिसे वह पिछले तीन-चार दिनों से दुकान की ओर जाते हुए दूर से सुनता रहा था। निहाई पर रखे लाल गर्म लोहे पर पड़ती हथोड़े की धप-धप आवाज, थंडे लोहे पर लगती चोट से उठता ठनकता स्वर, और निशाना साधने से पहले खाली निहाई पर पड़ती हथोड़ी की खनक, जिन्हें वह दूर से ही पहचान सकता था। लंबे बेट वाले हस्वे को लेकर वह घर से इस उद्देश्चे से निकला था कि अपने खेतों के किनारे उग आई काटेदार ज़ाड़ियों को काट छाट कर साफ कर आएगा। बुढ़े वन्शी धर जी के बूते का अब यह सब काम नहीं रहा। यही क्या जन्म भर जिस पुरोहिताई के बूते पर उन्होंने घर संसार चलाया था, वह भी अब वैसे कहां कर पाते हैं। यजमान लोग उनकी निष्ठा और सैयम के कारण ही उन पर शद्धा रखते हैं, लेकिन बुढ़ापे का जरजर शरीर अब उतना कठिन श्रम और वरत उपुआस नहीं झेल पाता। सुबह सुबह जैसे सहारा पाने की नियत से ही उन्होंने गहरा निष्ष्वास लेकर कहा था, आज गणनात जाकर चंद्रदत जी के लिए रूदरी पाठ करना था, अब मुश्किल ही लग रहा है, यह दो मील की सीधी चढ़ाई अब अपने बूते की नहीं, एका एक ना भ मोहन उनका आशे ना समझता हो, ऐसी बात नहीं, लेकिन पिता की तरह ऐसे अनुष्ठान कर पाने का ना उसे अभ्यास ही है और ना वैसी गती पिता की बातें सुनकर भी उसने उनका भार हलका करने का कोई सुझाव नहीं दिया, जैसे हवा में बात कह दी गई थी, वैसे ही अनुद्तरित रह गई पिता का भार हलका करने के लिए वह खेतों की और चला था, लेकिन हसुए की धार पर हाथ फेरते हुए उसे लगा, वह पूरी तरह कुंद हो चुकी है धनराम अपने बाएं हाथ से धौकनी फूंकता हुआ, दाएं हाथ से भठी में गरम होते लोहे को उलट-पुलट रहा था और मोहन भठी से दूर हट कर एक खाली कनिस्तर के उपर बैठा, उसकी कारीगरी को पार्खी निगाहों से देख रहा था मास्टर तिरलोक सिंग तो अब गुजर गए होंगे? मोहन ने पूछा, वे दोनों अब अपने बच्पन की दुनिया में लोटाये थे धनराम की आँखों में एक चमक सी आ गई, वह बोला मासाब भी क्या आदमी थे लला, अभी पिछले साल ही गुजरे सच कहूं, आखिरी दम तक उनकी छड़ी का दर लगा ही रहता था दोनों हो हो कर हस दिये, कुछ ख़णों के बाद वे दोनों ही जैसे किसी बीती हुई दुनिया में लोट गए गोपाल सिंग की दुकान से हुक्के का आखिरी कश खीच कर तिरलोक सिंग स्कूल की चाहर दिवारी में उतरते हैं थोड़ी देर पहले तक धमा चौकडी मचाते, उठा पटक करते और बांज के पेड़ों की टहनियों पर जूलते बच्चों को जैसे साप सूंग गया है कड़े स्वर में वो पूछते हैं प्राथना कर ली तुम लोगोंने यह जानते हुए भी कि यदि प्रार्षना हो गई होती तो गोपाल सिंग की दुकान तक उनका सम्वेट स्वर पहुंचता ही तिरलोग सिंग घूर घूर कर एक लड़के को देखते हैं फिर वही कड़कदार आवाज मोहन नहीं आया आज मोहन उनका चहिता शिष्य था पुरोहित खांदान का कुशागर बुद्धी का बालक पढ़ने में ही नहीं गायन में भी बेजोड तिरलोग सिंग मास्टर ने उसे पूरे स्कूल का मॉनिटर बना रखा था वही सुबह सुबह हे प्रभु आनंद दाता ज्यान हम को दीजिये का पहला स्वर उठा कर प्राथना शुरू करता था प्रिश्ट संख्या 58 मोहन सिंग को लेकर मास्टर तिरलोग सिंग को बड़ी उम्मीदे थी कक्षा में किसी छात्र को कोई सवाल ना आने पर वही सवाल वे मोहन से पूछते और उनका अनुमान सही निकलता मोहन ठीक ठीक उत्तर दे कर उन्हें संतुष्ट कर देता और तब वे उस फिसड़ी बालक को दंड देने का भार मोहन पर डाल देते पकड़ इसका कान और दगवा इससे दस उठक बैठक वे आदेश दे देते धनराम भी उन अनेक छात्रों में से एक था जिसने तिरलोक मास्टर के आदेश पर अपने हम जोली मोहन के हाथों कई बार बेंद खाये थे या कान खिजवाये थे मोहन के प्रती थोड़ी बहुत इर्शिया रहने पर भी धनराम प्रारंभ से ही उसके प्रती सने और आदर का भाव रखता था शायद इसका कारण यह था कि बचपन से ही मन में बैठा दी गई जातीगत हींता के कारण धनराम ने कभी मोहन को अपना प्रती द्वंद भी नहीं समझा बलकि वह उसे मोहन का अधिकार ही समझता रहा था बीच बीच में त्रिलोक सिंग मास्टर का यह कहना कि मोहन एक दिन बहुत बड़ा आदमी बन कर स्कूल का और उनका नाम उचा करेगा धनराम के लिए किसी और तरह से सोचने की गुंजाईशी नहीं रखता था और धनराम वह गाओं के दूसरे खेती हर या मज़दूर परिवारों के लड़कों की तरह किसी प्रकार तीसरे दर्जे तक ही स्कूल का मुह देख पाया था तिरलोक सिंग मास्टर कभी कभार ही उस पर विशेश ध्यान देते थे एक दिन अचानक ही उन्होंने पूछ लिया धनुआ तेरा का पहाड़ा सुना तो बारह तक का पहाड़ा तो उसने किसी तरह याद कर लिया था लेकिन तेरह का ही पहाड़ा उसके लिए पहाड़ हो गया था एक संटी उसकी पिंडियों पर मास्थाबने लगाई थी कि वह तूट गई घुसे में उन्होंने आदेश दिया जा नाले से एक अच्छी मजबूत संटी तोड़ कर ला फिर तुझे तेरह का पहाड़ा याद कराता हूँ प्रिष्ट संख्या 69 तिरलोक सिंग मास्टर का ये सामान्य नियम था सजा पाने वाले को ही अपने लिए हथियार भी जुटाना होता था और जाहिर है बली का बकरा अपने से अधिक मास्टर के संतोष को ध्यान में रख कर टहनी का चुनाव ऐसे करता जैसे वा अपने लिए नहीं बलकि किसी दूसरे को दंडित करने के लिए हथियार का चुनाव कर रहा हो धनराम की मंद बुद्धी रही हो या उसके मन में बैठा हुवा डर की पूरे दिन घोटा लगाने पर भी उसे तेरह का पहाड़ा याद नहीं हो पाया था चुटी के समय जब मास्टाभ ने उससे दुबारा पहाड़ा सुनाने को कहा तो तीसरी सीड़ी तक पहुंचते पहुंचते वह फिर से लड़का आ गया था लेकिन इस बार मास्टर तिलोक सिंग ने उसके लाए हुए बेंत का उपयोग करने की बजाए जबान की चाबुक लगा दी थी तेरे दिमाग में तो लोहा भरा है रे विद्या का ताप कहा लगेगा इसमें अपने थैले से पांच छह दरातिया निकाल कर उन्होंने धनराम को धार लगा लाने के लिए पकड़ा दी थी किताबों की विद्या का ताप लगाने की सामर्थे धनराम की पिता की नहीं थी धनराम हाथ पेर चलाने लाइक हुआ ही था कि बाप ने उसे धोकनी फूंगने या सांद लगाने के कामों में उलजाना शुरू कर दिया था और धीरे धीरे हताओडे से लेकर घन चलाने की विद्या सिखाने लगा फर्क इतना ही था कि जहां मास्टर त्रिलोक सिंग उसे अपनी पसंद का बेंत चुनने की छूट दे देते थे वहां गंगाराम इसका चुनाव स्वय करते थे और जरा भी गलती होने पर छड़ बेंत हथा जो भी हाथ लग जाता उसी से अपना प्रसाद दे देते एक दिन गंगाराम अचानक चल बसे तो धनराम ने सहज भाव से उनकी विरासत संभाल दी और पास पडोस के गाउवालों को याद नहीं रहा कि वे कब गंगाराम के ओफर को धनराम का ओफर कहने लगे थे प्राइमरी स्कूल की सीमा लांगते ही मोहन ने छात्र विर्थी प्राप्त कर त्रिलोक सिंग मास्टर की भविश्वानी को किसी हद तक सिद्ध कर दिया तो साधरन हैसियत वाले यजमानों की पुरुहताई करने वाले वनशिधर तिवारी का हावसला बढ़ गया और वे भी अपने पुत्र को पढ़ा लिखा कर बड़ा आदमी बनाने का स्वपन देखने लगे पीडियों से चले आते पैतरिक धंदे ने उन्हें निराश कर दिया था प्रिष्ट संख्या साथ दान दक्षिना के बूते पर वह किसी तरफ परिवार का आधा पेट भर पाते थे मोहन पढ़ लिख कर वनश का दारिद द्रेय मिटा दे यह उनकी हारदिक इच्छा थी लेकिन इच्छा होने भर से सब कुछ नहीं हो जाता आगे की पढ़ाई के लिए जो स्कूल था वह गाउं से चार मील दूर था दो मील की चरहाई के अलावा बरसात के मौसम में रास्ते में पढ़ने वाली नदी की समझ से अलग थी तो भी वन्शी धर ने हिम्मत नहीं हरी और लड़के का नाम स्कूल में लिखवा दिया बालक मोहन लंबा रास्ता तै कर स्कूल जाता और छुट्टी के बाद थका मांदा घर लोडता तो पिता पुराणों की कथाओं से विद्या व्यसनी बालकों का उधारण देकर उसे उत्साहित करने की कोशिश करते रहते वर्षा के दिरों में नदी पार करने की कठिनाई को देखते हुए वंशिधर ने नदी पार के गाउं में एक यजमान के घर पर मोहन का डेरा तै कर दिया था घर के अन्ने बच्चों की तरह मोहन खा पी कर स्कूल जाता और चुट्टियों में नदी उतार होने पर गाउं ला उटाता था सैयों की बात एक बार चुट्टी के पहले दिन जब नदी का पानी उतार पर ही था और मोहन कुछ घसियारों के साथ नदी पार कर घर आ रहा था तो पहाडी के दूसरी और भारी वर्षा होने के कारण अचानक नदी का पानी बढ़ गया पहले नदी की धारा में ज़ाड जंखाड और पात पतेल आने शुरू हुए तेजी से पानी को काट कर आगे बढ़ने की कोशिश की लेकिन किनारे पहुँचते ना पहुँचते मटमेले पानी का रेला उन तक आही पहुँचा विये लोग किसी प्रकार सकुशल इस पार पहुँचने में सफल हो सके इस घटना के बाद वन्शीधर घवरा गए और बच्चे के भविश्य को लेकर चिंतित रहने लगे गटकी तो उसने ना केवल अपनी साहनुभूती जतलाई बलकि उन्हें सुझाव दिया कि वे मोहन को उसके साथ लखनों भेज दें घर में जहां चार प्राणी हैं एक और बढ़ जाने से कोई अंतर नहीं पड़ता बलकि बड़े शहर में रहकर वो अच्छी तरह पढ़ लिख सकेगा वन्शिधर को तो जैसे रमेश के रूप में साक्षात भगवान मिल गए हो उनकी आँखों में पानी छल छलाने लगा भरे गले से वे इतना ही कह पाए कि बिरादरी का यही साहरा होता है छुटियां शेश होने पर रमेश वापस लोटा तो मा बाप अपनी गाओं की दुनिया से बिछुड़ कर सहमा सहमा सा मोहन भी उसके साथ लखनव आ पहुँचा अब मोहन की जिन्दगी का एक नया अध्याय शुरू हुआ घर की दोनों महिलाओं जिन्हें वह चाची और भावी कहकर पुकारता था का हाथ बटाने के अलावा वह धीरे धीरे महले की सभी चाचीयों और भावीयों के लिए काम काज में हाथ बटाने का साधन बन गया मोहन थोड़ा दही तो ला दे बजार से? मोहन ये कपड़े धोवी को दे तो आ? मोहन एक किलो आलू तो ला दे? आवसत दफ्तरी बड़े बावू के हैसियत वाले रमेश के लिए मोहन को अपना भाई विरादर बताना अपने सम्मान के विरुद्ध जान पड़ता था और उसे घरेलू नौकर से अधिक हैसियत वर नहीं देता था इस बात को मोहन भी समझने लगा था थोड़ी बहुत हीला हवाली करने के बाद रमेश ने निकट के ही एक साधरन से स्कूल में उसका नाम लिखवा दिया लेकिन एकदम नए वातावरन और रात दिन के काम के बोज़ के कारण गाओं का वह मेधावी छातर शहर के स्कूली जीवन में अपनी कोई पहचान नहीं बना पाया उसका जीवन एक बंधी बंधाई लीक पर चलता रहा साल में एक बार गर्मियों की छुटी में गाओं जाने का मौका भी तभी मिलता जब रमेश या उसके घर का कोई प्राणी गाओं जाने वाला होता वरना उन छुटीयों को भी अगले दर्जे की तयारी के न स्थितियों से समझोता कर लिया क्योंकि कोई और चारा भी नहीं था घर वालों को अपनी वास्त्विक स्थिती बता कर वह दुखी नहीं करना चाहता था वन्शी धर उसके सुनहरे भविश्य के सपने देख रहे थे प्रिश्ट संख्या 62 आठवी कक्षा की पढ़ाई समाप् बाक्ष में नहीं है बात घूम फिरकर जिस और से उड़ती वह उसी मुद्दे पर जरूर खत्म हो जाती कि हजारों लाखों बी ए ए में मारे मारे बेकार फिर रहें ऐसी पढ़ाई से तो अच्छा आदमी कोई हाथ का काम सीख ले रमेश ने अपने किसी परिचित के प्रभाव से उसे एक तक्नीकी स्कूल में भरती करा दिया मोहन की दिंचरिया में कोई विशेश अंतर नहीं आया था वो पहले की तरह स्कूल और घरेलू कामकाज में वेस्त रहता धीरे धीरे डेर दो वर्ष का ये समय भी बीट गया और मोहन अपने पैरों पर खड़ा होने के लिए कारखानों और फैक्टरियों के चक्कर लगाने लगा वनशी धर से जब भी कोई मोहन के विशेश में पूछता तो वे उत्साह के साथ उसकी पढ़ाई की बाबत बताने लगते और मन ही मन उनको विश्वास था कि वह एक दिन बड़ा अफसर बन कर लोटेगा लेकिन जब उन्हें वास्तविक्ता का ग्यान हुआ तो ना सिर्फ गहरा दुख हुआ बलकि वे लोगों को अपने स्वपन भंग की जानकारी देने का साहस नहीं जुटा पाए धनराम ने भी एक दिन मोहन के बारे में पूछा था घास का एक तिनका तोड़ कर दात खोदते वे उन्होंने बताया कि उसकी सेकरेटेरियेट में न्यूकती हो गई है और शीघर ही विभागिये परिक्षाएं दे कर वह बड़े पद पर पहुँच जाएगा धनराम को त्रिलोक सिंग मास्टर की भविश्वानी पर पूरा यकीन था ऐसा होना ही था उसने सोचा दातों के बीच तिनका दबा कर असत्य भाषन का दोश ना लगने का संतोश लेकर वन्शी धर आगे बढ़ गए थे धनराम के शब्द मोहन लला बच्पन से ही बड़े बुद्धिमान थे उन्हें बहुत देर तक कचोड़ते रहे त्रिलोक सिंग मास्टर की बातों के साथ साथ बच्पन को लेकर अब तक के जीवन के कई प्रसंगों पर मोहन और धनराम बातें करते रहे धनराम ने मोहन के हसुए के फाल को बेंच से निकाल कर भठी में तपाया और मन लगा कर उसकी धार गढ़ दी गरम लोहे को हवा में ठंडा होने में काफी समय लग गया था धनराम ने उसे वापिस बेंत पहना कर मोहन को लोटाते हुए अपनी भूल चूक के लिए माफी मागी हो बिचारे पंडित जी को तो फुरसत ही नहीं रती लेकिन किसी के हाथ भीजवा देते तो मैं ततकाल बना देता मोहन ने उत्तर में कुछ नहीं कहा लेकिन हस्वे को हाथ में लेकर वह वहीं बैठा रहा जैसे उसे वापिस जाने की कोई जल्दी न रही हो सामाने तोर से ब्राह्मन टोले के लोगों का शिल्पकार टोले में उठना बैठना नहीं होता था किसी कामकाज के सिल्सिले में यदि शिल्पकार टोले में आना ही पड़ा तो खड़े खड़े बातचीत निप्ता ली जाती थी ब्राह्मन टोले के लोगों को बैठने के लिए कहना भी उनकी मर्यादा के विरुद्ध समझा जाता था पिछले कुछ वर्षों से शहर में जा रहने के बावजूद मोहन गाउं की इन मान्यताओं से अपरिचित हो ऐसा संभव नहीं था धनराम मन ही मन उसके ब्यवहार से असमंजस में पड़ा था लेकिन प्रगट में उसने कुछ नहीं कहा और अपना काम करता रहा लोहे की एक मोटी छड को भट्थी में गला कर धनराम गोलाई में मोडने की कोशिश कर रहा था एक हाथ से संसी पकड़ कर जब वह दूसरे हाथ से हथोड़े की चोट मारता तो नहाई पर ठीक से घाट में सिरा न फंसने के कारण लोहा उचित ढंक से मुड़ नहीं पा रहा था मोहन कुछ देर तक उसे काम करते हुए देखता रहा फिर जैसे अपना संकोच त्याग कर उसने दूसरी पकड़ से लोहे को स्थिर कर लिया और धनराम के हाथ से हथोड़ा लेकर नफी तुली चोट मारते अभ्यस्त हाथों से धोकनी फूग कर लोहे को दुबारा भठी में गरम करते और निहाई पर रख कर उसे ठोकते पीटते सुधर गोले का रूप दे डाला मोहन का यह हस्तक्षेप इतनी फूर्ती और आकस्मिक धंग से हुआ था कि धनराम को चूक का मौका ही नहीं मिला पुरोहित खांदान के एक युवक का इस काम में उसकी भठी पर बैठ कर हाथ डालने पर हुआ था वह शंकित द्रिष्टी से इधर उधर देखने लगा धनराम की संकोच असमंजस और धर्म संकट की स्थिती से उदासीन मोहन संतुष्ट भाव से अपने लोहे के छल्ले की तुटी हीन गोलाई को जाच रहा था उसने धनराम की ओर अपनी कारीगरी की स्विक्रिती पाने की मुद्रा में देखा उसकी आखों में एक सर्जक की चमक थी जिसमें ना स्परधा थी और ना किसी प्रकार की जीत हार का भाव प्रिष्ट संख्या 65 अभ्यास पाठ के साथ एक कहानी के उस प्रसंग का उलेख करें जिसमें किताबों की विद्या और घन चलाने की विद्या का जिक्र आया है दो धनराम मोहन को अपना प्रतिद्वंद्वी क्यों नहीं समझता था तीन, धनराम को मोहन के किस व्योहार पर आश्चेरे होता है और क्यों चार, मोहन के लखनव आने के समय को लेखक ने उसके जीवन का नया अध्याय क्यों कहा है पांच, मास्टर तिरलोक सिंग के इस कथन को लेखक ने जबान के चाबुक कहा है और क्यों छे, एक, बिरादरी का यही साहरा होता है क, किसने किस से कहा ख, किस प्रसंग में कहा ग, किस आशे से कहा ग, क्या कहानी में यह आशे स्पष्ट हुआ है दो, उसकी आँखों में एक सरजक की चमक थी कहानी का यह वाकिर, क, किस के लिए कहा गया है ख, किस प्रसंग में कहा गया है ग, यह पात्र विशेश के किन चारित्रिक पहलूओं को उजागर करता है पाठ के आसपास गाउं और शहर, दोनों जगहों पर चलने वाले मोहन के जीवन संघर्ष में क्या फर्क है चर्चा करें और लिखें दो, एक अध्यापक के रूप में त्रिलोक सिंग का व्यक्तित्व आपको कैसा लगता है अपनी समझ में उनकी खूवियों और खामियों पर विचार करें तीन, गल्ता लोहा कहानी का अंत एक खास तरीके से होता है क्या इस कहानी का कोई अन्ने अंत हो सकता है? चर्चा करें फिश्ट संख्या 66 भाशा की बात एक, पाठ में निम्न लिखित शब्द लोह कर्म से संबंधित है किसका क्या प्रयोजन है? शब्द के सामने लिखिए एक, धौकनी दो, दराती तीन, संडसी चार, आफर पाँच, हथावडा दो, पाठ में काट छाट कर जैसे कई संयुक्त क्रिया शब्दों का प्रयोग हुआ है कोई पाँच शब्द पाठ में से चुन कर लिखिए और अपने वाक्यों में प्रयोग कीजिए छे बूते का प्रयोग पाठ में तीन स्थानों पर हुआ है उन्हें छाट कर लिखिए और जिन संदर्भों में उनका प्रयोग है उन संदर्भों को उन्हें स्पष्ट कीजिए चार, मोहन थोड़ा दही तो ला दे बाजार से मोहन ये कपड़े धोवी को दे तो आ मोहन एक किलो आलू तो ला दे उपर के वाकियों में मोहन को आदेश दिये गए हैं इन वाकियों में आप सर्वनाम का इस्तेमाल करते हुए उन्हें दुबारा लिखिए विज्ञापन की सुविधा विज्ञापन की दुनिया विभिन व्यापारी अपने उत्पाद की विक्री के लिए अनेक तरह के विज्ञापन बनाते हैं आप भी हाथ से बनी किसी वस्तू की विक्री के लिए एक ऐसा विज्यापन बनाए जिससे हस्त कला का कारोबार चले शब्द छवी निहाई यानि एक विशेश प्रकार का लोहे का ठोस टुकड़ा जिस पर लोहा आदी धातुओं को रख कर पीटते हैं आनायास यानि बिनाप्रयास के अनुगूंज यानि प्रतिध्वनी रह रहकर कानों में गूंजने वाली आवाज हसुए घास काटने का अवजार दराती पृष्ट संख्या सरसट पुरोहिताई यानि पुरोहित धार्मिक कृत्य कराने वाला या पुरोहित का ब्यावसाई पुरोहित का भाव निश्ठा, शद्धा, विश्वास, एकाग्रता द्रिड़ता रुद्री पाठ शंकर की आराधना का एक प्रकार धौकनी लुहार या सुनारों की आग दहकाने वाली लोहे या बांस की नली कुशाग्र बुद्धी तीक्षण बुद्धी वाला पैनी बुद्धी वाला संटी पतली, डंडी या छडी प्रतिद्वंद्वी मुकाबला करने वाला विपक्षी, विरोधी या प्रतिपक्षी विद्या व्यसनी अर्थात पढ़ने में रुची रखने वाला घसियारे यानि घास काटने का काम करने वाले सक्रेटेरियेट यानि सची वाले तुटी हीन अर्थात जिसमें कोई कमी ना हो